हम हमेशा झगड़ते रहते हैं। हम शुरुआत से ही विवाद में रहते हैं। हर तरफ हमें दिखाई देता है कि अच्छाई में और बुराई में हमेशा झगड़े चलते रहते हैं। जो अच्छा है वह बुरे के खिलाफ है, बराबर। यही तो हम सुनते देखते आए हैं। अच्छाई की बुराई पर विजय है ना। ग्रीक माइथोलॉजी में और बाकी कई पौराणिक कहानियों में हमें बताया जाता है कि अच्छाई में और बुराई में संघर्ष है, विवाद है। और अभी इस समय भी हम यही कर रहे हैं। हम हमेशा बुराई से लड़ने में लगे हैं। क्या ये सच है? हम्म। अच्छा इंसान और बुरा इंसान, क्या अच्छाई बुराई से पैदा होती है? हम्म। क्या बुराई से ही अच्छाई बनती है, जन्म लेती है? चौंकिए मत सर, यह खेल है। अगर अच्छाई बुराई से निर्मित होती है, अगर बुराई से अच्छाई जन्म लेती है, तो वह अच्छाई कैसे हुई? अगर अच्छा बुरे से ही जन्म लेता है तो वह अच्छा कैसे हुआ? जो चीज़ बुराई से आई है वह अच्छी कैसे होगी? क्या आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं? ये कितना आसान है। अगर बुरा और अच्छा दोनों अलग-अलग है, अगर इन दोनों में कोई संबंध ही नहीं है, तो फिर सिर्फ बुरा अलग खड़ा है और अच्छा अलग खड़ा है। बुरा उसकी जगह मौजूद है जिसको अच्छे से कोई लेना देना नहीं, और अच्छा अपनी जगह मौजूद है जिसका बुरे से कोई वास्ता नहीं, कोई लेना देना नहीं।
अगर ये दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग-अलग है, तब इन दोनों में संघर्ष नहीं हो सकता, झगड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि इन दोनों का एक दूसरे से कोई संबंध ही नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। बराबर। तो हमें तलाश करनी है कि अच्छा मतलब क्या, अच्छा क्या है। क्या आपको यह जानने में रुचि है? क्या प्रेम अच्छा है? क्या प्रेम में घृणा हो सकती है? जब प्रेम मौजूद होता है तो क्या उसमें नफरत या हिंसा, द्वेष हो सकता है? या फिर हिंसा का, गुस्से का, नफरत का प्यार से, प्रेम से कोई वास्ता ही नहीं, कोई लेन देन नहीं। नफरत और प्रेम में कोई संबंध ही नहीं। नफरत और प्यार दोनों पूरी तरह से अलग-अलग है, इनका आपस में कोई लेना देना नहीं। और अगर इन दोनों में कोई संबंध ही नहीं तो उनमें झगड़ा होना संभव ही नहीं। क्या आप इसे समझ पा रहे हैं? इसे समझना बहुत महत्वपूर्ण है। हम कहते हैं कि मैं आज बुरा हूँ, लेकिन कल मैं अच्छा हो जाऊँगा। मैंने आज गुस्सा किया है, लेकिन इसके बाद मैं कभी गुस्सा नहीं करूँगा। तो यह एक प्रकार का अच्छे और बुरे में संबंध है जो हम बनाते हैं, बराबर। लेकिन प्रेम का नफरत से या जलन से कोई भी संबंध नहीं, कोई लेना देना नहीं। जहाँ नफरत है या जहाँ मज़ा है या तनाव है, वहाँ कभी भी प्रेम नहीं हो सकता।
तो बोलने वाला आपसे पूछ रहा है कि क्या आपने कभी प्रेम किया है? क्या आप किसी से प्यार करते हैं? क्या सच में कभी आपने प्यार किया है? और ये प्रेम आता कहाँ से है? कैसे आप पर हावी हो जाता है? कहाँ से इसका जन्म होता है? क्या आप लोगों को मेरा सवाल समझा? प्रेम कैसे निर्मित होता है या कैसे जन्मता है? कभी आपने इस बारे में सोचा है सर? हम्म? जहाँ दुख है क्या वहाँ प्रेम टिक सकता है? क्या जहाँ प्रेम है वहाँ दुख हो सकता है? सर देखिए, जवाब देने की जल्दी ना करें, मुझे इसका जवाब नहीं चाहिए। इन सवालों को देखिए सर, इन पर सोचिए, इन सवालों में से गुजरिए सर। हम सब किसी ना किसी दुख में होते ही है। बहुत लोग केवल परीक्षा से डरते हैं कि कहीं वो फेल ना हो जाए, नौकरी मिलेगी या नहीं, ये सोचकर दुखी हो जाते हैं। जब आपको कामयाबी नहीं मिलती तब आप दुखी हो जाते हो, हताश हो जाते हो। कोई इसलिए दुखी है क्योंकि वो सोचता है कि वो गांव का है, उसे पढ़ना लिखना नहीं आता, वह अनपढ़ है, इसलिए वह दुखी हो जाता है। कोई व्यक्ति बहुत कामयाब है, वह खुद को भी कामयाब मानता है क्योंकि उसके पास पैसा है, वह पढ़ा लिखा है, लेकिन वो इंसान भी कहीं ना कहीं दुख में जी रहा है। शायद उसे और भी ज़्यादा कामयाब होना है, है ना?
तो गरीब से गरीब और अमीर से अमीर दोनों तरह के लोग किसी ना किसी तरीके से दुखी है ही। दोनों तनाव में जी रहे हैं। इस दुनिया की हर महिला, हर पुरुष, बच्चा, बूढ़ा, सबके भीतर तनाव है ही। सबको तकलीफ होती ही है। सबके पास अपना दुख है। आदमी मज़े करता है तो महिला परेशान है। आप अपनी अपनी परेशानियां बखूबी जानते हो। तो बोलने वाला आपसे कह रहा है कि यह जो दुख है, यह दुख आपका या मेरा नहीं है, किसी महिला का, किसी बच्चे का या किसी पुरुष का नहीं है। दुख तो दुख है, यह किसी एक का नहीं हो सकता। ये जो दुख है, ये दुख पूरे मानव जाति का है। जब आपका बच्चा मर जाता है तो आप दुख में रहते हैं, आपको दुख होता है। अगर आप कहें कि यह दुख केवल मेरा नहीं है, पूरे मानव जाति का है, तो क्या इससे आपका दुख कम होगा? क्या ऐसे कहने से दुख खत्म हो जाएगा? क्या हम इस दुख को हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं? क्या हम इसे मिटा सकते हैं? अगर मेरे घुटनों में दर्द हो रहा है और मैं उस दर्द से गुज़र रहा हूँ, तो क्या यह दर्द हमेशा के लिए मिट सकता है? जहाँ दुख मौजूद होता है वहाँ प्रेम मौजूद नहीं होता। हम कहते हैं कि मेरा भगवान आपके भगवान से अलग है, वैसे ही हम कहते हैं मेरा दुख आपके दुख से अलग है, मेरा अपना खुद का अलग दुख है। ऐसा ही हम साधारणतः सोचते हैं।
और जब आपका बेटा मरता है तो उसके साथ आपके सपने भी मरते हैं। आपका बेटा आपकी निरंतरता हो सकता था। आप जानते हैं, आप चाहते थे कि वो कुछ बने, आप चाहते थे कि वो आपके लिए कुछ कर जाए, बुढ़ापे में आपका सहारा बने, इत्यादि। क्या ये सच नहीं है? हम सब एक ही तरह से सोचते हैं। हम्म तो आपको भारी दुख होता है और आपका दोस्त आपसे आकर कहता है कि दोस्त, यह आपका दुख नहीं है, यह दुख तो सारी मानव जाति का है। दुनिया का हर व्यक्ति इससे गुजरता है। ये दुख तो हम सभी का है, केवल आपका अकेले का नहीं है। लेकिन यह सुन के आप इसका स्वीकार नहीं करते। आप अपना दुख छोड़ना ही नहीं चाहते, क्योंकि आप चाहते हो कि दुख हो। आप अपने दुख को संभालते हो। एक तरफ से आपको वह पसंद है, आप अपने दुख में खुश है। क्या ये सच है? और आपके दुख में आप खुद को अलग कर लेते हो। लेकिन आप अगर इसे तलाशेंगे, इसके जड़ तक जाएंगे, तो असल में यह दुख आपका अकेले का है ही नहीं। हाँ, थोड़ा सा आपका हिस्सा इसमें शामिल है, लेकिन यह दुख आपका नहीं है। ये तो पूरी मानव जाति का है, हम सब का है। इसका मतलब आप अपने खुद के लिए, अकेले के लिए सहानुभूति या दया नहीं चाह सकते।
क्या आपको मेरी बात समझ आ रही है? हम्म? क्या आप लोग सहानुभूति नहीं चाहते? क्या आप नहीं चाहते कि आपके दुख के बारे में लोग सोचे, आप पर दया करें? आपका दुख पूरी मानव जाति में बांटने से आपका बोझ कम हो जाता है, है ना? है या नहीं? क्या आप इसे बांट सकते हैं या फिर आपने मान लिया है कि यह आपका ही दुख है? शायद आपको इस बारे में अभी पता नहीं है। हम इस पर बात करेंगे। आप अपना दुख पूरी मानव जाति से बांट रहे हैं। मेरे शब्दों पर ज़्यादा जोर ना दे, मेरे साथ साथ चले, सफ़र करे। आप मानव जाति का ही एक हिस्सा हो। मानव जाति से आप अलग नहीं हो। जो आपकी चेतना है पूरे मानव जाति का हिस्सा है। जो भी आपने अब तक कल्पनाएं की है, अनुभव, ज्ञान, अतीत की यादें, आपके सपने, आपकी इच्छाएं, इन सब से आपकी चेतना बनी है जो पूरी मानव जाति में पाई जाती है। मानव जाति में भी डर है, अनुभव है, अतीत का ज्ञान है, सपने, इच्छा, आकांक्षाएं है, स्मृतियाँ है, कल्पनाएं हैं, यादें हैं इत्यादि। इनसे ही तो आपकी और केवल आपकी ही नहीं, पूरे मानव जाति की चेतना बनती है, बनी है। आप जैसे हो बाकी लोग भी वैसे ही है। हम सब एक है और एक ही चीज से बने हैं। आपका शरीर चाहे बाकी लोगों से अलग हो, लेकिन आपकी चेतना सभी की है, है ना? आपको इसे महसूस करना होगा।